ओके गाइस तो स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पे PSU BANKS के बारे में। हमने कल भी बात करा था PSU BANKS CRASH, अब आगे क्या करना है क्या नहीं करना है। लेकिन हाँ, आज जो है बहुतों ने राहत की सांस ली होगी और मैंने भी राहत के सांस ली। मैंने भी PSU BANKS को देखा, काफ़ी अच्छा लगा देख करके। यहाँ पे ग्रीन कैंडल्स जो है हमें देखने मिले लगभग आप कह सकते हो लगभग सारे PSU BANKS में। बाकी कुछ चेंजेस आपको लग रहे होंगे, कैसे लगे आपको ये चेंजेस ज़रूर से बताना। यहाँ पे बहुत चीज़ें चेंज होने वाली है, मैं आपको आगे वीडियो में अपडेट करूंगा अभी। और मैंने जो है यू फाइनेंस एंड मी इस चैनल पे एक वीडियो अपलोड किया है शाम को सात आठ बजे के आसपास। अभी अपलोड नहीं हुआ है, इस वीडियो को शूट करने के बाद मैं अपलोड करूंगा, लेकिन आप जब इस वीडियो को देख रहे हो तब अपलोड हो चुका होगा। वहाँ भी मैंने सेम चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन किया है, वहाँ पे भी आप जा करके इस चीज़ को सुन सकते हो जो अपडेट मैं आपको दूंगा। ओके, सो यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं थोड़ा सा यार कि आप खुद बताओ कि जो पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उनको समझ में आ चुका होगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। यहाँ पे बैनर एंड लोगो यहाँ पे आपको चेंज लग रहा होगा, कैसा लगा आपको ज़रूर से बताना, आपको लोगो कैसा लगा, आपको बैनर कैसा लगा। और यहाँ पे अपडेट की बात मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे दो नई चीज़ें इंट्रोड्यूस होने वाली है। सबसे पहले यहाँ पे इंट्रोड्यूस हुआ था यू फाइनेंस एंड मी, हमारा सेकंड चैनल जो अपडेट के लिए था। अब यहाँ पे इंट्रोड्यूस होने वाला है और दो चैनल्स, एक होने वाला है हमारा टेलीग्राम चैनल या फिर आप कह सकते हो यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप, यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप होने वाला है। दूसरा हमारा होने वाला है यहाँ पे ट्विटर हैंडल, यहाँ पे मेरा ट्विटर हैंडल जो चैनल का ट्विटर हैंडल होगा जिसमें मैं एक्टिव रहूँगा वो आपको मिल जाएगा। इसका रीज़न बहुत सिंपल है, यहाँ पे छोटे मोटे अपडेट जो आते हैं यहाँ पे उसके लिए वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता। बहुत सारे अपडेट्स आते हैं, किसी का रिजल्ट आ गया, किसी का कोई न्यूज़ आ गया, कुछ अपडेट आ गया, वो सब चीज़ें जो आपको कहाँ पे मिलेंगी, वो सब चीज़ें आपको मिलेंगी टेलीग्राम ग्रुप पे एंड ट्विटर हैंडल पे। मैं अपने व्यूज़ शेयर करूंगा कि मेरा क्या व्यू पॉइंट है। टेलीग्राम ग्रुप पे भी ऑब्वियसली थोड़े मोड़े व्यूज़ शेयर करूंगा, चार्ट्स को शेयर करूंगा कि मैं क्या देख रहा हूँ, कहाँ पे मैं थोड़ा बियरिश हूँ, कहाँ पे मैं बुलिश हूँ, ये सब कुछ शेयर करूंगा। और अगर आप ज्वाइन करोगे डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा। सवाल आता है कि कहाँ से कैसे ज्वाइन करना है, तो इसके लिए अभी तक मैंने जो है नाम, टेलीग्राम ग्रुप का नाम या फिर जो भी है वो अभी बताया नहीं है। कल तक आपको ये पता चल जाएगा। कल का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल यहाँ पे आपको ये सब चीज़ें मैं बताने वाला हूँ कि किस तरह से क्या नाम रहने वाला है, वहाँ पे क्या फंक्शनिंग होने वाली है, सब कुछ। तो ठीक है, इसके लिए ज़रूर से यार सब्सक्राइब कर देना दोनों चैनल्स को, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना। मैं किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन कॉल टिप नहीं देता हूँ, प्योरली मेरा अपना personal view point and educational purpose का वीडियो है। तो अगर आपको इन्वेस्ट करना है, ट्रेड करना है, तो अपने हिसाब से आप एनालिसिस करने के बाद, रिसर्च करने के बाद ही कुछ करना। आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ पे हम बात करने वाले हैं PSU BANKS. मेरे जो तीन PSU BANKS हैं उनके बारे में ही बात करेंगे। नॉर्मल सी चीज़ है जिसके बारे में हम लगातार बात करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे भी आप देख सकते हो, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे भी आप देख सकते हो। तो इसी के बारे में बात करेंगे। ओके, सो यहाँ पे आ, सबसे पहले uco bank, अगर आप देखोगे मैंने बताया था ये this is support and support से हमें जो है आज एक ग्रीन कैंडल आ, मिला है देखने को। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे नीचे के साइड विक भी है, मतलब यहाँ पे थोड़ा बहुत सेलिंग देखने मिला था, बट बाइंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा था, इसीलिए जो है इस वीक को यहाँ पे पूरा रिवर्स कर दिया गया और ग्रीन में क्लोजिंग आज मिली है। और ये एक बहुत अच्छी साइन है क्योंकि काफ़ी दिन से बड़ी गिरावट हो रही थी। और इसमें अगर आप आ, कहते हैं यार आ, डूबने को तिनके का सहारा, ये वही तिनका है और इस तिनके से ही मुझे लगता है ये तिनका आगे बहुत कुछ आ, जो है चेंज करने वाला है। आई थिंक बॉटम फॉर्म हो चुका है uco bank में। मैं ऐसा नहीं कर रहा यहाँ से डायरेक्ट रॉकेट होकर के एकदम डबल हो जाएगा, ये अगर आप सोच रहे हो मेरे हिसाब से ये गलत है, मुझे ऐसा नहीं लगता और ऐसा बिल्कुल नहीं लगता मुझे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मुझे लगता है दो से तीन दिन तक या फिर हो सकता है मैक्सिमम तीन से चार दिन या एक हफ्ते आप मान लो मैक्स टू मैक्स, यहाँ पे थोड़ी बहुत कंसोलिडेशन या थोड़ा बहुत यहाँ पे ऊपर नीचे रहेगा एंड उसके बाद हमें जो है मोमेंटम देखने मिलेगा। यहाँ पे हमें जल्दी भी देखने मिल सकता है थोड़ा सा, लेकिन मुझे लगता है कम से कम एक दो दिन मिनिमम यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करेगा, थोड़ा ऊपर नीचे करेगा, उसके बाद यहाँ पे हमें मोमेंटम देखने मिलेगा। अगर आप यहाँ पे देखोगे वॉल्यूम इसका जो है बढ़ता हुआ दिख रहा है, यहाँ पे लगातार घट रहा था, लेकिन इस ग्रीन कैंडल ने वॉल्यूम को इंक्रीज कर दिया है। तो सवाल आता है कि अब क्या, मुझे लगता है काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी अभी भी है यहाँ पे, क्योंकि ये एकदम सपोर्ट लेवल है एंड सपोर्ट लेवल पे अवेलेबल है, इससे अच्छी बात मुझे नहीं लगता कुछ होगी। और नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे मैं इसे नीचे करता हूँ, ओके सो मैं यहाँ पे सर्च ही कर लेता हूँ, यहाँ पे महाबैंक, ओके सो यहाँ पे आ चुका है बैंक ऑफ महाराष्ट्र। अगर आप यहाँ पे देखोगे, मैं इसे हटा देता हूँ। मैंने ये बोला था यहाँ पे जो है एक लेवल तो ये है जिसने जो कि ब्रेक हो गया, बट यहाँ पे जो है ये एक ब्रेकआउट का रिटेस्ट लेवल था जहाँ मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो एक सपोर्ट देखने मिल सकता है और वहीं पे हमें सपोर्ट देखने मिला। यहाँ पे हमें ग्रीन कैंडल देखने मिला, सेम, कोई अंतर ही नहीं है। अगर मैं बोलूँ अंतर तो ये गलत होगा, कोई अंतर नहीं है, सेम है सब कुछ, आप देख सकते हो। यहाँ पे जो है लगातार वॉल्यूम गिर रहा था एंड आज इस कैंडल ने वॉल्यूम को बढ़ा दिया, सेलिंग प्रेशर दिख रहा था बट यहाँ पे विक को कवर कर लिया गया एंड एक अच्छे खासे ग्रीन कैंडल में यहाँ पे क्लोजिंग हुई है। अगर आप परसेंटेज भी देखोगे लगभग 4.88% मतलब लगभग 5% पे क्लोजिंग हुई है बैंक ऑफ महाराष्ट्र की। बहुत अच्छी बात है यहाँ पे। और सवाल आता है अगेन क्या ये सपोर्ट पे है, क्या अभी अपॉर्चुनिटी है? तो मुझे लगता है यस, बिल्कुल अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे। अगर अभी अपॉर्चुनिटी नहीं है तो मुझे लगता है कभी अपॉर्चुनिटी नहीं है। अगेन मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, इट्स प्योरली एजुकेशनल पर्पज से मैं कह रहा हूँ। आगे चलते हैं आईओबी इंडियन ओवरसीज बैंक। मैं कुछ नहीं कहूँगा, सेम चीज़ अगर आप नोट करोगे आपको वही सेम चीज़ देखने मिलेगा, आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा सा जो है just a second, okay so मैं सबसे पहले इसे छोटा कर लूँ। हाँ, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक ग्रीन कैंडल अगेन देखने मिला हमें, इसी इसी लेवल से देखने मिला। मैंने कल ही कहा था, आप कल का वीडियो जा करके देखना, मैं प्रोवाइड कर दूंगा आई बटन पे लिंक और वीडियो के एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा, आप जा करके देखना। मैंने बोला था कि अब गिरावट ज़्यादा नहीं है, मैक्सिमम एक से दो दिन की गिरावट, और अगेन अगले दिन ही मार्केट पलट गया पूरा। लेकिन वही सेम चीज़ कहूँगा, पलट गया मतलब ये मत समझना कि इसी स्पीड से वापस ही ऊपर चला जाएगा, मुझे ऐसा नहीं लगता है। मुझे लगता है थोड़ा टाइम स्पेंड होगा यहाँ पे, थोड़ा ऊपर नीचे होगा, वॉलेटिलिटी रहेगी, लेकिन यहाँ पे जो है ग्रीन कैंडल एक बहुत आ, म, मतलब ये दिखाता है कि बॉटम शायद अब बन चुका है, अब इससे ज़्यादा नीचे जाने की या पैनिक सेलिंग होने की उम्मीद नहीं है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे वॉल्यूम तो आप देखो 56 मिलियन आपको यहाँ पे देखना है वॉल्यूम को, ठीक है। यहाँ पे आप देखो ये 56 मिलियन का वॉल्यूम है, ये 46 मिलियन का वॉल्यूम है, मतलब इतने बड़े रेड कैंडल में जो है वॉल्यूम कम है और इतने छोटे से ग्रीन कैंडल में वॉल्यूम ज़्यादा है। तो क्लियर है। एंड वॉल्यूम्स लगातार घट रहे थे एंड आज जो है वॉल्यूम बढ़ता हुआ दिख रहा है। आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा होगा, मैं अगर ऐसे कर दूँ तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिखेगा, यहाँ पे देख सकते हो कि पिछले दिन से आज वॉल्यूम ज़्यादा था। एंड तीनों बैंक्स में सेम हुआ है, तीनों लगभग एक ही तरह से काम कर रहा है। ये भी सपोर्ट पे है, सेम चीज़ मैं कहूँगा। एंड अगर आपको डिटेल्ड वीडियो देखना है तो आप जा सकते हो चैनल पे, यहाँ पे आपको इंडियन ओवरसीज़ बैंक का दिख जाएगा एंड यहाँ पे आपको जो है UCO bank and bank of Maharashtra का दिख जाएगा। तो ज़रूर से जाओ और चेक करो और वीडियो को देखो। और यहाँ पे जो है बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मैंने टारगेट्स के बारे में भी बताया हुआ है यहाँ पे। बाकी एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना। और आज तो ये और ज़रूरी है क्योंकि कल आने वाला है वो अपडेट कि यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप का नाम क्या रहने वाला है, कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, ट्विटर हैंडल क्या होने वाला है, उस पर क्या काम हो सकता है, ये सब कुछ हम बात करेंगे। एंड करते हैं वीडियो को, मिलेंगे किसी और वीडियो में। Bye bye and thanks for watching.